Hello student, today I am going to solve the exercise 8.2 class 7th question number 1. Convert the given fraction number to percentage. इस क्वेश्चन में आपको जो फ्रैक्शन नंबर है इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। तो क्वेश्चन का ए पार्ट देखिए, ए पार्ट में आपको दिया है one upon eight. One upon eight को आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। ये कौन सा नंबर है? फ्रैक्शन नंबर। तो आपको जो फ्रैक्शन नंबर है किस में कन्वर्ट करना है? परसेंटेज में। तो परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए आप इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। जब आपने इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो वन को आपने वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो आपको मिलेगा हंड्रेड अपॉन एट। दोनों नंबर को टू से डिवाइड कर दीजिए तो आपको मिलेगा फिफ्टी अपॉन फोर। फिर से दोनों नंबर को टू से डिवाइड करिए तो आपको मिलेगा ट्वेंटी फाइव अपॉन टू। अब आप टू से ट्वेंटी फाइव में डिवाइड दीजिए, टू वन जा टू, टू टू जा फोर। अब वन हमारा रिमाइंडर बच जाएगा, हम यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे, टू फाइव जा टेन, यानी वन अपॉन एट। अगर हम फ्रैक्शन नंबर को परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो परसेंटेज निकल के आता है twelve point five percentage. It is clear. अब हम इस क्वेश्चन का बी पार्ट देखेंगे। बी पार्ट में आपको दिया है नंबर फाइव अपॉन फोर। इसे भी आप परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। जब आपने इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो आपको मिलेगा फाइव हंड्रेड अपॉन फोर। दोनों नंबर को टू से डिवाइड करिए तो आपको मिलेगा टू फिफ्टी अपॉन टू। फिर आप टू फिफ्टी में टू से डिवाइड दीजिए तो आपको मिलेगा टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, यानी one twenty five percentage. Five point four को आपने जब परसेंटेज में कन्वर्ट किया तो आपका आंसर आएगा वन ट्वेंटी फाइव परसेंटेज। आप सी पार्ट देखिए, क्वेश्चन में आपको दिया है सी पार्ट में three upon forty. Three upon forty जो फ्रैक्शन नंबर है आपको इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। तो परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए आप इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री अपॉन फोर्टी को, तो आपको मिलेगा थ्री हंड्रेड अपॉन फोर्टी। तो जीरो से जीरो कटेगा, आपको मिलेगा नेक्स्ट स्टेप में थर्टी अपॉन फोर। तो आप फिर से इसे टू से डिवाइड कर दीजिए, फोर फिफ्टीन अपॉन टू। आप टू से फिफ्टीन में डिवाइड दीजिए तो टू सेवन जा फोर्टीन, वन रिमाइंडर बचेगा, पॉइंट लगाएंगे तो क्या आएगा हमारा answer seven point five percent. Means three upon forty को आपने जब परसेंटेज में कन्वर्ट किया तो आपको मिलेगा सेवन पॉइंट फाइव परसेंटेज। तो इस क्वेश्चन का लास्ट डी पार्ट देखिए, तो डी पार्ट में आपको दिया है two upon seven. Two upon seven को जब आप परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो फिर से अगेन इसे आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मिलेगा टू हंड्रेड अपॉन सेवन। अब देखो टू हंड्रेड अपॉन सेवन ऐसा नंबर है जो ऑड नंबर से भी डिवाइड नहीं होता और इवन नंबर से भी डिवाइड नहीं होता है। आप ऑड और इवन नंबर जानते होंगे, तो मीन्स आप क्या करोगे, सेवन से टू हंड्रेड में डिवाइड दोगे। जब आप सेवन से टू हंड्रेड में डिवाइड दोगे तो क्या मिलता है आपका आंसर, यहाँ पे देखिए टू हंड्रेड, यहाँ पे लिखते हैं सेवन, तो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं डिवाइड देना, सेवन टू जा फोर्टीन, रिमाइंडर बचेगा सिक्स और जीरो हम यहाँ उतार लेंगे। तो सेवन के डिवाइड अगर हम फिर सेवन के टेबल पढ़ते हैं, सेवन सेवन जा सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो फिर से रिमाइंडर बचेगा फोर, तो यहाँ अगर हम पॉइंट लगाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, हम यहाँ पे फाइव बार डिवाइड देंगे, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर से रिमाइंडर आ जाएगा फाइव, पॉइंट ऊपर लगाए तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो, तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फिर से रिमाइंडर बचेगा वन, तो पॉइंट ऊपर लगाए तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो, तो फिर से हम वन बार देंगे। मीन्स ये डिवाइड कभी कंप्लीट नहीं होगा। अगर डिवाइड कंप्लीट नहीं हो रहा है तो हम इसको ऐसे ही लिख दें, लिख लेते हैं अप्रॉक्स में। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे twenty eight point five seven five eight कर लेते हैं, इतना परसेंट आ जाएगा अप्रॉक्स। यानी अगर हम टू अपॉन सेवन को परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो हमारा आंसर आएगा twenty eight point five eight percent. I hope ये क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर क्लियर हो गए हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। थैंक्स।